Hi everyone, welcome to today's video. और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम Pycharm सॉफ्टवेयर कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं हमारी मशीन में। Pycharm एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू पाइथन का कोड लिखा जाता है। इसको आईडीई ऑल्सो बोलते हैं। आईडीई का मतलब है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। और ऐसे बहुत सारे आईडीई है जैसा Visual Studio Code, Eclipse, Sublime Text, Atom, but Python के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है Pycharm. सो, सबसे पहले देखते हैं कि हम Pycharm को डाउनलोड कैसा कर सकते हैं। तो आपको एक ब्राउज़र खोल के उसमें Pycharm डाउनलोड डालना है। जैसे ही आप ये डालोगे तो सबसे पहला लिंक आपको मिलेगा डाउनलोड Pycharm का फ्रॉम JetBrains। JetBrains वो कंपनी है जिसने Pycharm software बनाया है। तो कंपनी का नाम है JetBrains और सॉफ्टवेयर का नाम है Pycharm। फिर आप उसको क्लिक करोगे तो ये आपको डाउनलोड के पास लेके जाएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन है डाउनलोड के, एक होता है प्रोफेशनल एडिशन जो है पेड एडिशन, और दूसरा होता है कम्युनिटी एडिशन जो है फ्री एडिशन, राइट। तो हम यूज़ करने वाले हैं कम्युनिटी एडिशन। अगर आप Windows यूज़ कर रहे हो तो आपको ये Windows के ऑप्शन में लेके जाएगा जो सेम है, यहाँ पे प्रोफेशनल है और कम्युनिटी है। तो जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो एक सेटअप फाइल स्टार्ट हो जाएगी डाउनलोड होना। डिपेंड आपके कंप्यूटर की स्पीड पे इसको पूरा कंप्लीट होने देना। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर दिया इसलिए मैं कैंसिल कर रहा हूँ। तो कभी ये पाँच मिनट भी ले सकता है, दस मिनट भी ले सकता है। जैसे ये डाउनलोड हो जाएगा फिर आपको ये सेटअप फाइल यहाँ पे दिखेगी डाउनलोड्स के अंदर। आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अगर आप Windows का डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे ई एक्स सी दिखेगा आपको। इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे तो वो इंस्टॉलेशन प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा। फिर आप उसको इंस्टॉल क्लिक करके इंस्टॉलेशन प्रोसीजर को आप कंप्लीट कर दोगे, राइट। जैसे ही आपने ये कंप्लीट कर दिया तो आपको ये एप्लीकेशंस में दिखने लगेगा। इसको आप क्लिक करके ओपन कर सकते हो। तो ये आपको पूछेगा आपको डेटा शेयरिंग करना है, ये सब आप डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस अपने हिसाब से आप रख सकते हो। और ये welcome screen है जो फर्स्ट टाइम जब खुलेगा तो आपको दिखेगा। यहाँ पे हमको सबसे पहले क्लिक करना है न्यू प्रोजेक्ट पे और यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम दे सकते हो। तो आप लिखोगे my project, है ना। फिर यहाँ पे दूसरे ऑप्शंस है जिनको हमको टच नहीं करना है, सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए जो पाइथन इंस्टॉल हुआ है वो इस लोकेशन पे हुआ है। तो Pycharm इस लोकेशन के पाइथन को यूज़ करेगा इंटरप्रिटेशन के लिए, इसलिए यहाँ पे लिखा है बेस इंटरप्रेटर।
और पाइथन इस लोकेशन से वो डिटेक्ट करके ऑटोमेटिकली यूज़ करने वाला है। जब आप पाइथन कोड लिखोगे Pycharm में तो वो यहाँ से एग्जीक्यूट करेगा पाइथन को। ठीक है, यहाँ पे एक ऑप्शन है कि create main dot P Y welcome script, तो वो खुद से प्रोजेक्ट के अंदर, इस प्रोजेक्ट के अंदर एक फ़ाइल बनाएगा मेन डॉट पी वाई, जिसके अंदर पाइथन का सैंपल कोड होगा। तो हम क्लिक करेंगे क्रिएट, तो हमने यहाँ पे सिर्फ इस नाम को चेंज किया है, बाकी हमने क्रिएट पे क्लिक कर दिया। जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करोगे तो आपको इस तरीके का एक विंडो दिखेगा। अभी मैं इसको मैक्सिमाइज़ कर देता हूँ। अब मैक्सिमाइज़ होने के बाद ये हमारा प्रोजेक्ट है जो हमने प्रोजेक्ट लिखा था माई प्रोजेक्ट। ठीक है, इसके अंदर एक फ़ाइल है main dot P Y. Python की जो भी फाइल्स होती है उसका एक्सटेंशन होता है डॉट पी वाई। ये बाकी के सब चीज़ों को हमको नहीं देखना है अभी। ठीक है, यहाँ पे अब हम देखेंगे कि ये टेक्स्ट काफ़ी छोटा है, तो अगर आपको इसको बदलना है तो आप Pycharm में जाइए, सेटिंग्स में जाइए, सेटिंग्स में जाके अपीयरेंस के अंदर यहाँ पे आप इसका कलर चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अभी इसका थीम है डार्कुला, तो आप इसको इंटेलिजेंट लाइट कर सकते हो या जो भी आपको ऑप्शन अच्छा लगे आपको कर सकते हो। ठीक है, फिर आप यहाँ पे डालोगे फॉन्ट। मुझे टेक्स्ट की साइज़ बढ़ाना है तो मैं अभी फॉन्ट डालूँगा और फॉन्ट के अंदर मैं लिखूँगा थर्टीन साइज़ है, तो मुझे इसको बढ़ा के थर्टीन में ये इस तरीके दिख रहा है, तो ये थोड़ा छोटा है तो मुझे इसको बढ़ा के ट्वेंटी कर देना है। या मेरे हिसाब से अगर आपके हिसाब से आपको और बढ़ाना है या छोटा करना है आप नंबर डाल सकते हो। यहाँ पे आपको साइज़ दिखेगा, तो ये साइज़ काफ़ी अच्छी है तो मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और मैं ओके कर दूँगा। जैसे मैंने ओके करूँगा तो ये टेक्स्ट बढ़ गया है, तो इससे स्क्रीन पे दिखाने में आसानी होती है और मेरे रीडिंग के लिए भी ये अच्छा है। तो ये हो गया हमारा पहला प्रोजेक्ट और हमारी एक पहली पाइथन फाइल। अब इसको जब रन करना रहता है तब हम इसको यहाँ पे ये प्ले बटन है जिसको रन बोलते हैं, और यहाँ पे वो दिखाएगा कौन सी फाइल को वो रन कर रहा है। तो फॉर एग्जांपल अभी जब मैं माउस इसके ऊपर ले जाता हूँ तो वो दिखाता है रन मेन, मतलब ये मेन डॉट पी वाई जो फाइल है इसको रन करने वाला है। यहाँ से हम सिलेक्ट भी कर सकते हैं, बट अभी के लिए ये मेन डॉट पी वाई को रन कर रहा है। जैसे ही मैं इसको रन करूँगा तो यहाँ पे इसका पाइथन कोड का आउटपुट दिखाने लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो फाइल है इसकी डिटेल्स दिखा रहा है और ये जो आउटपुट है जो हमने यहाँ पे डाला है उसको कोड के अंदर जहाँ भी डाला है ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे आपको आउटपुट दिख रहा है। ये रन के बाजू में एक और ऑप्शन है डीबग का, जो हम आगे सीखेंगे, बट इससे भी सेम काम होता है, बट इसमें वो सॉफ्टवेयर जो है वो कोड में रुकता है। कुछ कुछ जगह जब हमको चेक करना है तब वो रेड बटन एक है, उसको ब्रेक पॉइंट बोलते हैं। वो ब्रेक पॉइंट डालने से वो रुक जाता है उस जगह, सॉफ्टवेयर में उस जगह पे वो रुक जाएगा, ठीक है। बट इसके लिए अभी हम अगले वीडियोस में इसको सीखेंगे, फिलहाल के लिए आपको इसका फोकस नहीं करना है, ठीक है। तो सिर्फ आपको ये प्ले बटन याद रखना है। प्ले बटन दबाने के बाद हमको हाई Pycharm आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगे और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, और अभी अगले वीडियोस में हम और डिटेल में पाइथन के बारे में सीखेंगे।